हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. Friends, आज मैं आप सबके लिए सिंगल कलर Knitting design लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बहुत आसान है और दिखने में डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगती है। इस तरीके से इस डिज़ाइन की लुक है और ये राइट साइड से है, डिज़ाइन की जो रॉन्ग साइड है कुछ इस तरीके से दिखती है। दोनों साइड से डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगती है। ये देखिए ऐसे इस डिज़ाइन को आप बच्चों के, लेडीज़ के, जेंट्स के, गर्ल्स के किसी भी प्रोजेक्ट पे अप्लाई कर सकते हैं। सभी प्रोजेक्ट पे डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगती है। ये दिखने में इस तरीके से दिख रही है कि ये केबल की तरह है, लेकिन हमने इसको फंदे को ट्विस्ट नहीं किया है, बस ऐसे ही सीधे उल्टे फंदे को थोड़ा सा आगे पीछे करके इस डिज़ाइन को बनाया है। डिज़ाइन को सीधी साइड से स्टार्ट करनी है। अगर बॉर्डर के बाद आपको फंदे बढ़ाने हैं तो आप उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से आपकी डिज़ाइन स्टार्ट हो जाएगी। मैंने बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आपको डिज़ाइन बताई है, बॉर्डर बनाने से लेके बिल्कुल पूरा ये मैंने डिटेल्स में आपको बताई है। बस थोड़ा सा आपको यहाँ पर ध्यान देनी है, जो हम स्टार्टिंग करते हैं ना, इसको बस ऐसे करते हुए जानी है, जैसे कि फंदे को जो है खिसकाते हुए, मतलब यहाँ से यहाँ तक लानी है ताकि इस तरीके से लाइनिंग बनता हुआ जाए। तो बस इसी को आपको ध्यान देनी है जो मैं वीडियो में आपको बताऊंगी, तो आपकी डिज़ाइन बहुत ही सुंदर तरीके से किसी भी प्रोजेक्ट पे सेट हो जाएगी। आप देख सकते हो कितनी सुंदर है। इसमें हमने कोई भी फंदा ट्विस्ट नहीं किया है, बस ये उल्टे सीधे फंदे को ही थोड़ा आगे पीछे लाए और ये इस तरीके से बनता हुआ गया। इसमें मैंने सैंपल बनाने के लिए थर्टी फंदे डाल लिए हैं, क्योंकि ये डिज़ाइन सिर्फ दस फंदों की डिज़ाइन है, इसमें हमें कोई फंदा एक्स्ट्रा नहीं लेना है। एक्स्ट्रा के लिए बस दस फंदे आप डाल लीजिए, कोई भी प्रोजेक्ट बनानी है बस आपको दस दस के मल्टीपल फंदे डाल के इस डिज़ाइन को बनानी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो और देखते हैं इस डिज़ाइन को हम कैसे बनाएंगे। और, और शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए, ताकि आने वाले वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख सकें। और अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आए, मेरा बताने का तरीका आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स ग्रुप में। तो चलिए शुरू करते हैं इसका ये वीडियो और देखते हैं इस डिज़ाइन को हम कैसे बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने ऊन ली है, थ्री प्लाई ऊन है और सिलाई नंबर है मेरा ये three point twenty five M M की। अब इसमें देखिए जो है मैं बॉर्डर से ही आपको बताऊंगी कैसे बनानी है। तो पहले मैं ऊन जो है ले लेती हूँ। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें दस के मल्टीपल फंदे लेने हैं, इसमें कोई एक्स्ट्रा फंदा नहीं लेना है, बस टेन के मल्टीपल आप फंदे डाल लीजिए, जितना भी आपकी प्रोजेक्ट पे लेनी है वो आप टेन टेन करके फंदे डाल लीजिए। तो इस तरीके से मैं फंदे डाल लेती हूँ, सिंपल डाल रही हूँ आपको दिखाने के लिए। अगर आपको डिज़ाइनर फंदे डालने हैं तो आप डाल लीजिए डबल ऊन करके डिज़ाइनर फंदे। तो मैं ऐसे सिंगल ऊन से सिंपल फंदे डाल रही हूँ ऐसे।
मैंने थर्टी फंदे ले लिए हैं जो कि टेन के मल्टीपल करके आप अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डाल लीजिए और उसके बाद बॉर्डर बना लीजिए। मैंने उल्टे हाथ से फंदे डाले हैं तो एक सिलाई मुझे उल्टा उल्टा यहाँ पर बनानी है। अगर आपने सीधे हाथ से फंदे डाले हैं तो सीधी तरफ से आपने बॉर्डर स्टार्ट कर देनी है, ठीक है। तो इस तरीके से सीधी साइड मेरी इस तरफ से है और उल्टी साइड इस तरफ से है, तो इसलिए मैं एक सिलाई उल्टा उल्टा बना रही हूँ। तो देखिए उल्टी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब सीधी तरफ से मेरी बॉर्डर की डिज़ाइन स्टार्ट होगी। तो यहाँ पर मैं एक सीधे एक उल्टे का बॉर्डर बना रही हूँ। जो भी बॉर्डर डिज़ाइन पसंद है वो आप बना लीजिए। तो इस तरीके से मैं कम से कम पाँच से छः सिलाई बना लेती हूँ। उसके बाद मैं आगे आपको डिज़ाइन स्टार्ट करके बताती हूँ, क्योंकि जो बिगिनर्स हैं उनको फंदे डालना, बॉर्डर बनाना और बॉर्डर के बाद डिज़ाइन को एडजस्ट करना नहीं आता है, तो उनके लिए मैं बिल्कुल डिटेल्स में बताने की कोशिश करती हूँ ताकि वो भी बहुत आराम से डिज़ाइन को बना ले। तो देखिए इस तरीके से एक सीधे एक उल्टे का बॉर्डर मैं बनाती हूँ। इस तरीके से ये सीधी तरफ से है और उसके बाद उल्टी तरफ से जो फंदा जैसा है, ये सीधी तरफ से जो फंदा हमने उल्टा बनाया वो उल्टी तरफ से सीधा आएगा और जो फंदा हमने सीधी तरफ से सीधा बनाया वो उल्टी तरफ से उल्टा आएगा। तो इसी तरीके से हमें रिपीट करते हुए बॉर्डर की लंबाई कंप्लीट करनी है। आपने अगर इसी को डालनी है तो आप इस तरीके से बना लीजिए, या फिर कोई अगर अलग बॉर्डर डिज़ाइन आपको डालनी है तो वो आप बॉर्डर बना लीजिए। उसके बाद मैं आगे आपको दिखाती हूँ डिज़ाइन कैसे इसमें डालनी है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने छः सिलाई की ये बॉर्डर बना ली है, एक सीधे एक उल्टा करते हुए। अब मुझे यहाँ पर डिज़ाइन की फर्स्ट रो सीधी तरफ से स्टार्ट करनी है। अगर आपको किसी प्रोजेक्ट के लिए फंदे बढ़ाने हैं तो आप उल्टी तरफ से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी तरफ से आपकी डिज़ाइन स्टार्ट हो जाएगी। और यहाँ पर सीधी तरफ से आप फंदे नहीं बढ़ा सकते क्योंकि जो हम डिज़ाइन डाल रहे हैं ना, ये सीधी तरफ से ही हमें स्टार्ट करनी है। तो पहली सिलाई सीधी तरफ से पूरी जो है सीधा सीधा बनाते हुए जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने लास्ट तक कंप्लीट कर ली है, सीधी सिलाई बन गई है। अब दूसरी सिलाई जो कि उल्टी तरफ से, थोड़ा सा मैं आपको दिखा देती हूँ, इसे भी पूरा उल्टा उल्टा ही बनानी है सेकेंड रो रॉन्ग साइड से। तो देखिए फ्रेंड्स, सेकंड रो कंप्लीट हो गई उल्टी तरफ से। अब आ जाए थर्ड रो सीधी तरफ से। यहाँ से थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, पहला फंदा उतार लेंगे, इसको भी काउंट करेंगे, एक दो तीन चार। स्टार्टिंग में चार फंदे ये सीधे बनाएंगे, ऊन अपनी तरफ करेंगे, फिर एक दो तीन, चार, पाँच, छः, उन पीछे। ये देखिए, ये जो चार फंदे सीधे और छः फंदे उल्टे हैं ना, इन्हीं दस फंदों को आपको अब बार बार रिपीट करते हुए जानी है अपने किसी भी प्रोजेक्ट पे। चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, ऊन अपनी तरफ छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। इन्हीं दस फंदों को अब हम रिपीट करेंगे। चार फंदे ये सीधे, चार, ऊन अपनी तरफ छः फंदे ये उल्टे लास्ट के, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। तो देखिए, जब हम इस तरीके से लास्ट तक बना लेंगे, चार फंदे सीधे, छः फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे, छः फंदे उल्टे, तो इस तरीके से करते हुए लास्ट में जाएंगे और लास्ट में हमारे छः फंदे उल्टे आएंगे, क्योंकि हमने यहाँ पर कोई एक्स्ट्रा नहीं रखा है। बस इसी तरीके से हमें डिज़ाइन डालते हुए जानी है, जो कि हमें थोड़ा सा चेंज करनी है। आगे आठ सिलाई के बाद हम इसको चेंज करेंगे, वो मैं आगे आपको बताऊंगी। तो ऐसे ही आप पहली सिलाई सीधी तरफ से कंप्लीट कर लीजिए। अब आ जाए दूसरी सिलाई उल्टी तरफ, उल्टी तरफ से ये जो हमने स्टार्टिंग के चार फंदे, ये स्टार्टिंग में आएगी उल्टी तरफ से, और लास्ट में जो हमने छः फंदे सीधी तरफ से बनाए हैं ना उल्टा, वो सीधे आएंगे। तो पहले फंदे को ऐसे स्लिप कर लेंगे। पहले फंदे को काउंट करते हुए यहाँ से छः फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ऊन आगे चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, उन पीछे छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक छः, उन अपनी तरफ चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, उन पीछे छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ऐसे ही दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से बनाते हुए लास्ट तक जाएंगे और लास्ट में ये चार फंदे उल्टे बना देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए फिफ्थ रो सीधी तरफ से। थर्ड रो जैसे हमने बनाई है, फिफ्थ रो भी सेम वैसे ही बनाएंगे। चार फंदे स्टार्टिंग के सीधे, पहला फंदा उतार। तो देखिए स्टार्टिंग में चार फंदे सीधे बना दिए, अब उन अपनी तरफ करके छह फंदे उल्टे। ऐसे ही पूरी सिलाई लास्ट तक बनाते हुए जाएंगे। जितने भी फंदे होंगे प्रोजेक्ट में उतने में आप इस तरीके से रिपीट करते हुए लास्ट तक बना लीजिए। तो इस तरीके से हम लास्ट तक बना लेंगे और लास्ट में छः फंदे फिर से उल्टे आएंगे। फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई है सीधी तरफ से। अब आ जाए सिक्स रो, छठी सिलाई उल्टी तरफ से, जो फंदा जैसा है वैसे ही बनाएंगे। चार फंदे ये सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, सॉरी छः फंदे सीधे बनाएंगे, पाँच, छः, छः फंदे सीधे, उन अपनी तरफ चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार, उन पीछे छः फंदे सीधे।
और ये लास्ट में चार फंदे उल्टे बना देंगे। छठी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए सातवीं सिलाई, सेवेंथ रो, जो कि सीधी तरफ से, जैसे हमने फर्स्ट और सेकंड रो बनाई है ना, वैसे ही सेवेंथ और एट रो बनाएंगे, जो कि पूरा सीधा सीधा बनाएंगे। जो फंदा उल्टा है उसे भी सीधा और जो फंदा सीधा है उसे भी सीधा, मतलब टोटल सिलाई हम जो है सेवेंथ रो सीधा सीधा बनाएंगे ऐसे। तो देखिए सातवीं सिलाई सीधी तरफ से सीधा सीधा बनाते हुए कंप्लीट कर ली है। अब आ जाइए आठवीं सिलाई, जो कि उल्टी तरफ से इसे पूरा उल्टा उल्टा बनाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये आठ सिलाई की डिज़ाइन हमारी ये कंप्लीट हो गई है। अब फिर से हमें डिज़ाइन को थोड़ा सा चेंज करनी है। वो कैसे करनी है थोड़ा सा मैं आपको बताती हूँ। यहाँ से यहाँ तक आठ सिलाई है। अब इन्हीं आठ सिलाई को रिपीट करते हुए जानी है, बस थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा चेंज करनी है। तो अब देखिए यहाँ पर जो नाइन्थ रो है ना, वो थोड़ा सा कैसे बनाएंगे। ये हमारी छः फंदे उल्टे हैं और स्टार्टिंग के चार फंदे सीधे। इनमें से दो फंदा हम लेंगे और यहाँ से देखिए ये चार फंदा, टोटल हम अब छः फंदे उल्टे बनाएंगे। तो ये जो दो फंदे हैं इनको हम ऐसे सीधा बना देंगे। पहले फंदे को उतार लेंगे और दूसरा फंदा ये सीधा, ठीक है। अब ये दो फंदे सीधे, सीधे फंदे को ऊन अपनी तरफ करके ये देखिए यहाँ से काउंट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः फंदे ये उल्टे बनाएंगे। उल्टा फंदा सेम रहेंगे और स्टार्टिंग में थोड़ा सा चेंज करेंगे। दो फंदे सीधे, छः फंदे ये उल्टे, ऊन पीछे। अब देखिए ये दो फंदे यहाँ पर उल्टे हैं, इन दो फंदों को लेंगे और यहाँ से दो फंदे सीधे लेंगे। टोटल हो गए चार फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए एक दो तीन चार, इसी तरीके से रिपीट पैटर्न हम स्टार्ट करेंगे। फिर से ऊन अपनी तरफ, छः फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः, ऊन पीछे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, ऊन अपनी तरफ, छः फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः। इस तरीके से रिपीट करते हुए जाएंगे फिर से और लास्ट में बचेंगे दो फंदे, इन्हें हम सीधा बना देंगे। अब आ जाइए उल्टी तरफ से, जो कि हमारी बनेगी टेंथ रो, दसवीं सिलाई। पहला फंदा उतारा, दूसरा फंदा उल्टा बनाया, ऊन पीछे। यहाँ से देखिए छः फंदे ये हमने उल्टे बनाए, वो उल्टी तरफ से सीधे, एक दो तीन चार पाँच छः फंदे सीधे, ऊन अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, ऊन पीछे, छः फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच छः, ऊन अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे। ऐसे ही फिर से हम रिपीट करते हुए लास्ट तक बना लेंगे। और लास्ट के दो फंदे उल्टे। अब देखिए थोड़ा सा यहाँ पर बता देती हूँ। अब फिर से हमें इसी को रिपीट करनी है दो बार, जैसे यहाँ पर बनाई है ना, दो सीधा छः उल्टा, चार सीधा छः उल्टा, चार सीधा छः उल्टा। फिर से बनाएंगे एक सिलाई, फंदा जैसा है उसे वैसे ही बनाते हुए फिर से इसको दो सिलाई हम बना लेंगे, सीधा उल्टा करते हुए डिजाइन डालते हुए। जैसे कि यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार, चार लाइनिंग आई है, यहाँ पर भी टोटल चार लाइनिंग आनी चाहिए। ये दो लाइन तो हमने बना ली है और दो सिलाई बनाएंगे तो ये चार सिलाई बनके कंप्लीट हो जाएगी। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर फिर से मैंने दो सिलाई बना ली है। टोटल हमारी जो लाइनिंग है वो एक दो तीन चार, चार आ गई, नीचे भी चार थे। अब फिर से यहाँ से पूरी सिलाई सीधा सीधा बनाएंगे, तो इसे ऐसे ही बनाते हुए आप लास्ट तक जाइए। तो आप सीधी सिलाई बना लेती हूँ, फिर उल्टी सिलाई, तो दो सिलाई फिर से हमें प्लेन सीधा उल्टा बनानी है। उल्टी सिलाई पूरा उल्टा उल्टा। फ्रेंड्स ये डिज़ाइन इस तरीके से बनता हुआ। फ्रेंड्स सीधी उल्टी सिलाई हमने यहाँ पर बना ली है। अब थोड़ा सा फिर से मैं आपको डिज़ाइन स्टार्ट करके बता देती हूँ, बाकी ऐसे ही आपको रिपीट करते हुए जानी है। अब डिज़ाइन को फिर से हमें खिसकाते हुए इधर तक लानी है। तो यहाँ से ये दो फंदे जो सीधे हैं इनको हमें लेनी है और ये सीधे फंदे जो उल्टे फंदे हैं, सॉरी ये जो उल्टे फंदे हैं इन दो फंदों को ये सेंटर में सीधे बनाएंगे। आपको डिज़ाइन इसी तरीके से एडजस्ट करनी है। आपको देखनी है कि आपके सीधे फंदे के साथ दो फंदे उल्टे लेके चार फंदे आपको सीधे बनाने हैं और बाकी यहाँ से यहाँ तक जो फंदे हैं वो उल्टे बनाने हैं। तो यहाँ पर देखिए पहले हमने ये दो सीधा बनाया था, अब हमें यहाँ पर कोई फंदा सीधा नहीं बनानी है। स्टार्टिंग से यहाँ तक छः फंदे हम उल्टे बना देंगे। तो पहला फंदा चाहे उल्टा बनाइए या फिर उतार लीजिए, फिर ऊन अपनी तरफ करके यहाँ से काउंट करेंगे, क्योंकि ये फंदा भी हम काउंट करेंगे स्टार्टिंग का। तो एक और ये दो, फिर ये तीन चार पाँच छः फंदे ये हम उल्टे बनाएंगे। उन पीछे यहाँ से चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, चार फंदे हमने सीधे बना दिए।
फिर ऊन अपनी तरफ छः फंदे उल्टे, एक फंदे, दो, तीन, चार, पाँच, छः, फिर उन पीछे चार फंदे सीधे। ऐसे ही फिर से मैंने आपको स्टार्ट करके बता दी है, इसी तरीके से आप रिपीट करते हुए जाएंगे। और फिर इसी तरीके से सेम जैसे मैंने आपको बताया छः उल्टे चार सीधे, छः उल्टा चार सीधा, इस तरीके से फिर से आप चार सिलाई बना लीजिए और उसके बाद दो सिलाई प्लेन सीधा उल्टा करते हुए बना लीजिए। ऐसे फिर ये चार सीधे हो गए, छः उल्टे, एक, दो, चार, पाँच और ये छः लास्ट के चार फंदे सीधे, ऐसे, ठीक है। तो फ्रेंड्स फिर से मैंने आपको स्टार्ट करके ये बता दी है, फिर से आप इसी को बार बार रिपीट करते जाइए। जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए छः उल्टे चार सीधे छः उल्टा जैसे करते हुए फिर से चार सिलाई बनाएंगे, उसके बाद दो सिलाई सीधा उल्टा करते हुए बनाएंगे। जब हम इस तरीके से बनाते हुए जाएंगे ना तो ये डिज़ाइन इस तरीके से जो है तिरछी तिरछी लाइन में ये आता जाएगा। दिखने में केबल की तरह लगती है लेकिन ये हमें ट्विस्ट नहीं करना पड़ता है, बस फंदे को थोड़ा सा आगे पीछे लानी होती है। तो जब आप इनको बना लेंगे, आठ सिलाई फिर से आप कंप्लीट कर लेंगे, तो आप यहाँ से फिर से चार फंदे सीधे बना लीजिए। उसके बाद ये दो फंदे लेंगे और यहाँ से जो है चार फंदे ये उल्टे बनाएंगे, फिर यहाँ से चार फंदे सीधे, फिर उल्टे, इस तरीके से करते हुए आपको फिर डिज़ाइन को रिपीट करनी है और इस तरीके से ये बनता हुआ जाएगा। देखिए ऐसे तो मैं बना के फिर स्टार्टिंग में आपको दिखा दूंगी कि इसकी लुक कैसे आती है। तो फ्रेंड्स ऐसे ही आप बनाते हुए जाइए, आपकी डिज़ाइन बनता हुआ जाएगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट पे अप्लाई कर सकती हैं, बच्चों के, लेडीज़ के, गर्ल्स के, जेंट्स के, किसी भी प्रोजेक्ट पे आप इसे बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ आपको ये डिज़ाइन ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा अपने फ्रेंड्स ग्रुप में इसे। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और जो साथ में बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। और आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये वाला पैटर्न कैसा लगा, इसे आप किस प्रोजेक्ट पे अप्लाई करना चाहती है तो कमेंट में आप बता सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी एक नई डिज़ाइन के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा। Thank you.